हेलो नमस्कार, welcome to class 10 geography chapter number 2 forest and wildlife resources. Okay, अगर हम बोर्ड के एग्जाम्स की बात करें आपके तो जो 2022 के अंदर होंगे, अगर हम उसका सिलेबस देखें तो उसके अकॉर्डिंग ये चैप्टर में से आपके एक भी क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। लेकिन बट आपके स्कूल के जो यूनिट एग्जाम्स होते हैं, जो आपके बट आपके स्कूल के जो पीरियोडिक एग्जाम्स होते हैं या आपके वीकली होते हैं या आपके यूनिट टेस्ट होते हैं, उसमें इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एंड बोर्ड के अंदर केवल और केवल इसके मैप वर्क के फील्ड से ही आपके क्वेश्चन रेज हो सकते हैं। ठीक है, चलो अब हम जानते हैं कि इस टॉपिक के अंदर, इस चैप्टर के अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा। पहला तो है हमें फ्लोरा एंड फोना के बारे में पढ़ना पड़ेगा इंडिया के रिस्पेक्ट में, क्लासिफिकेशन ऑफ स्पीसीज, स्पीसीज का क्लासिफिकेशन पढ़ना पड़ेगा। अब क्या रीज़न है कि हमारा फ्लोरा एंड फोना में डिप्लीशन हो रहा है, डिग्रेडेशन हो रहा है, ये रीजंस हमें जानने पड़ेंगे। किस हिसाब से हम forest and wildlife को कंजर्व कर सकते हैं इंडिया के रिस्पेक्ट में, रेस्पेक्ट में। Forest and wildlife resources का क्लासिफिकेशन हमें समझना है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट कि हम लोगों के क्या दायित्व हैं कंजर्वेशन में, that is the community and the conservation. Okay, let's start the chapter. And अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, अर्थ है जो हमारी पृथ्वी है ये काफ़ी मिलियंस ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म का घर है। तो पता है कितने युगों से ये चलते आ रहे हैं, वो यहाँ पर रह रहे हैं और टाइम टाइम के हिसाब से चेंजेस आते जा रहे हैं। लेकिन अर्थ ने कभी ये नहीं कहा, पृथ्वी ने कभी ये नहीं कहा कि तुम यहाँ रह सकते हो और तुम यहाँ नहीं रह सकते हो। अगर यहाँ अच्छे लोग भी हैं तो यहाँ बुरे लोग भी रहते हैं। ठीक, अगर यहाँ पर अच्छाई भी है और यहाँ बुराई भी है, नकारात्मकता भी है और सकारात्मकता भी है, हर तरीके के जीव यहाँ रहते हैं। ठीक है, और ये एक तरीके से हमारा घर है पृथ्वी, इसलिए तो हम बोलते हैं पृथ्वी माँ, धरती माँ। इसीलिए हमारे जो संस्कृति है, हमारे जो कल्चर है, इसलिए वो हमें इसलिए ही पढ़ाया जाता है कि हम इन चीज़ों से प्रेम करना सीखें। लोग हैं जो हम ह्यूमन बींग्स हैं, हम भी इस लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक पार्ट है। ठीक है, इस इकोलॉजिकल सिस्टम का हम एक पार्ट है। इकोलॉजिकल सिस्टम एक काफ़ी कॉम्प्लेक्स तरीके का एक सिस्टम है जिसके हम पार्ट हैं, लेकिन यहाँ पर जितने भी पार्ट्स हैं वो सारे के सारे एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट है। That means कि हम एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। अगर हम बात करें ईगल है, ईगल किस पर डिपेंड करता है? स्मॉल बर्ड्स पर। स्मॉल बर्ड्स किस पर डिपेंड करती है? इंसेक्ट्स पर। ठीक है, that means कि वो सब कुछ एक दूसरे पर, दूसरे पर लिंक्ड है। हम पेड़ों के बिना नहीं रह सकते, पेड़ हमारे बिना रह भी सकते हैं और नहीं भी रह सकते, ये ऑप्शन है। ठीक है, बट नेचर नेचर के बिना नहीं रह सकता। That is वो लिविंग, ये जितने भी आपके एनिमल्स हैं, इंसेक्ट हैं, इनके बिना नेचर नहीं रह सकता, ट्रीज नहीं रह सकते। हमारे बिना सब लोग रह सकते हैं लेकिन हम सबके बिना नहीं रह सकते। That means कि हम दूसरों पर डिपेंडेंट हैं और दूसरे भी हम पर लगभग कहीं ना कहीं वो हम पर भी डिपेंड करते ही हैं। ठीक है, अब flora and fauna in India के रिस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो India is one of the world's richest country in the terms of vast biodiversity. हम बायोडाइवर्सिटी के रिस्पेक्ट में अगर इंडिया को देखें तो इंडिया एक सबसे धनी बायोडाइवर्सिटी वाला कंट्री है। वर्ल्ड के रिस्पेक्ट में अगर इंडिया की बात करें तो अगर मान लीजिए अगर वर्ल्ड अगर 100% है तो उस 100% के अंदर 8% जो पार्ट है वो इंडिया का ही है, ठीक है, बायोडाइवर्सिटी के रिस्पेक्ट में बात करने जा रहे हैं। और इंडिया का है with respect to the world है, अगर उस 8% को अगर हम 100% के हिसाब से देखें तो वहाँ पर 10% जो फ्लोरा है एंड 20% जो फोना है, ठीक है, वो एक इंडेंजर्ड लिस्ट के अंदर आता है, क्योंकि वो उस कगार पर पहुँच चुके हैं कि उनकी गिनती अब हम on fingers, on the tip of the fingers कर सकते हैं, उंगलियों पर गिन सकते हैं कि 10 बज रहे हैं कि 12 बज रहे हैं। उसमें से कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि आप ये देख लीजिए एस्थेटिक चीता है, पिंक हेडेड डक है, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं इन चीज़ों के रिगार्डिंग पे। और सबसे मेन बड़ी बात आप लोगों के माइंड में ये आ रही होगी कि ये कौन डिसाइड करता है कि कौन से स्पीसीज आपके इंडेंजर्ड स्पीसीज है और कौन से स्पीसीज हमारे नॉन एंडेंजर्ड स्पीसीज है या वो अलग कैटेगरी के अंदर आती हैं। ये डिसाइड करता है आपके IUCN, that is the International Union for Conservation for Nature and Natural Resources. इन्होंने क्लासिफाई किया है आपके प्लांट्स एंड एनिमल्स को इन द फॉलोइंग कैटेगरी। पहली कैटेगरी है आपके नॉर्मल कैटेगरी। नॉर्मल कैटेगरी में क्या है, जिसकी पॉपुलेशन एक नॉर्मल तरीके से हर जगह आपको देखने को मिल जाएगी। जैसे हम रैट्स की बात करें, हम आपके ट्री, ये पाइन ट्री की बात करें, कैटल्स की बात करें, शिप्स की बात करें, शीप, शीप जो होते हैं ना, ब्लैक शीप, बाबा बाबा ब्लैक शीप वाली शिप की बात करें, तो ये सब कुछ सारी की सारी चीज़ें आपके ना नॉर्मल स्पीसीज में आती हैं, ठीक है। अगर हम पर्टिकुलर किसी शिप की बात करें तो वो बात अलग है, ठीक है। हम पर्टिकुलर अगर बफेलो की बात करें वो बात अलग है, अगर हम पर्टिकुलर किसी काउ की बात करें तो वो बात आपकी अलग आ जाती है। नेक्स्ट स्पीसीज है आपके सामने एंडेंजर्ड स्पीसीज, ठीक है। इनके सामने मैंने इनकी फोटोज भी लगा रखे फॉर एग्जाम्पल के तौर पे, ताकि आप लोग इनको देख के समझ जाओ कि ये ये एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, ठीक है। ये वो स्पीसीज होती है जो बस अब विलुप्त होने के कगार पर आ चुकी हैं, ठीक है। जैसे हम इंडियन वाइल्ड एस की बात करें, इंडियन राइनो की बात करें जिसे हम वन हॉर्न राइनो भी बोलते हैं, ब्लैक बक की बात करें, ब्लैक बक का केस बहुत ज़्यादा चर्चित में रहा था जब सलमान खान और जोधपुर एंड बिश्नोई इसके रिगार्डिंग कुछ इशू हुए थे, जब हम साथ साथ फिल्म की शूटिंग के दौरान सलमान खान, सैफ अली खान, लारा सॉरी Tabu, I think Tabu was there. Okay, ये लोग वहाँ पर शिकार करते हैं एंड उसके बाद में ट्रायल पे ट्रायल, ट्रायल पे ट्रायल, सुनवाई चलती रहती है और आज भी चल रही है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं हमारे सोसाइटी में जिन्हें हमें कंजर्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमें हर जगह अपनी ही हेकड़ी नहीं दिखानी है, ठीक है, क्योंकि जब नेचर अगर अपनी हेकड़ी दिखाने लग जाएगा तो देख लो कोरोना कैसे हिसाब से फैल रहा है, बस वैसे ही वो हमारी जान ले लेगा, ठीक है। इसीलिए हमें बैलेंस बना के रखना है हमेशा। आगे बढ़ते हैं, आगे है आपके वल्नरेबल स्पीसीज। वल्नरेबल स्पीसीज वो स्पीसीज होती है, होती हैं जिनकी क्वांटिटी तो अच्छी खासी है बट वो लगातार डिक्रीज होती जा रही है और हो सकता है वो इंडेंजर्ड स्पीसीज में चल जाए या फिर वो एकदम ख़त्म भी हो सकती हैं। तो ये वल्नरेबल स्पीसीज उस टाइप की स्पीसीज है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम एस्थेटिक एलिफेंट की बात करें, गैंगटिक डॉल्फिन की बात करें, ये इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं। इनकी पिक्चर्स भी आप सामने देख सकते हो स्क्रीन पे। अगली स्पीसीज आपके आती है रेयर स्पीसीज। ये रेयर स्पीसीज वो स्पीसीज होती हैं जिनकी पॉपुलेशन है तो सही बट वो बहुत कम स्पीसीज है, बहुत कम पॉपुलेशन है उनकी, ठीक है, इसीलिए उनको बोलते हैं रेयर स्पीसीज। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें आपके हिमालयन ब्राउन बेयर की बात करें, आपके वाइल्ड एस्थेटिक बफेलो की बात करें, डेजर्ट फॉक्स की बात करें, ये इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं। और अगर इनकी पॉपुलेशन अगर दिन पे दिन कम होती गई तो ये वल्नरेबल या इंडेंजर्ड स्पीसीज की लिस्ट में बहुत जल्दी आ सकते हैं, इसीलिए हमें हर चीज़ को बचाकर चलना है। अगली स्पीसीज आपके आती है एंडेमिक स्पीसीज। ये स्पीसीज ऐसी होती है जो अपने आप को आइसोलेट करके रखना पसंद करती है। यूजुअली वो आइसोलेटेड बाय द नेचुरल और द ज्योग्राफिकल बैरियर्स। वो हालांकि अपने आप को आइसोलेट नहीं करती है बट कुछ कंडीशंस ऐसी हो जाती है जिसकी वजह से वो आइसोलेट हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम अंडमान वाइल्ड पिग की फॉर एग्जाम्पल अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो अंडमान टेल की बात कर लीजिए, ठीक है, निकोबार पिजन की बात कर लो, आपके मिथुन इन आंध्र प्रदेश, इनकी बात कर लीजिए, इनकी पिक्चर्स आपके सामने अवेलेबल हैं। ये कुछ ऐसे स्पीसीज हैं जिन्होंने अपने आप को आइसोलेट कर लिया है due to the natural and the geographical reasons. अगला स्पीसीज है आपके एक्सटिंक्ट स्पीसीज। स्पीसीज है जिनको हम चाहते हुए भी नहीं देख सकते, दैट इज कि उनकी क्वांटिटी इतनी कम है, इतनी कम है कि पहले हमें लगता था, अगर हम बात करें आपके इसकी बात करें तो आपके एस्थेटिक चीता आ जाता है जिसमें इन ग्रेट इंडियन बस्टर्ड आ जाता है, पिंक हैट डक आ जाती है, ये कुछ इसके फ्यू एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। एंड आई होप आप लोगों को क्लासिफिकेशन प्रॉपरली समझ में आ गया होगा कि आई सी यू एन ने किस हिसाब से इनका क्लासीफाई किया है। अब हम लोग देखते हैं कि इनकी क्वांटिटी रिड्यूस होती जा रही है। कुछ स्पीसीज ऐसी है जिनकी क्वांटिटी रिड्यूस होती जा रही है, भले वो एनिमल्स के अंदर बात करें, इंसेक्ट के अंदर बात करें, ट्रीज या प्लांट्स की बात करें या ग्रास की बात करें, ठीक है। अब इनके रीजंस क्या हैं, अब इनके रीजंस जान लेते हैं। Okay, the next topic is the causes of depletion of the flora and fauna.
देखो, सबसे बड़ा मेन रीजन आता है कि हमारी ह्यूमन एक्टिविटीज, ह्यूमन ने अपने डिजायर्स को पूरा करने के लिए इन्होंने डायरेक्टली या इनडायरेक्टली forest पर वो लोग हमेशा डिपेंड रहे हैं, wildlife पर डिपेंड रहे हैं। जैसे अगर इनको वुड चाहिए होता है, बाग चाहिए होता है, रबर चाहिए होता है, डाइज चाहिए होती है, फूड चाहिए होता है, फ्यूल चाहिए होता है, मेडिसिन चाहिए होती है, एक्सेट्रा एंड एक्सेट्रा। हम इन सारी चीज़ों के लिए केवल और केवल forest and wildlife पर डिपेंड होते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें हमारी डिज़ायर तो पूरी करनी है। हम ये, ये नहीं सोचते हैं कि कल का सवेरा क्या रंग लाएगा, तेरी सूरत क्या दिखलाएगी आने वाले भविष्य को। और अगर हम इतिहास की बात करें, अगर हम इतिहास में जाएं तो इतिहास के अंदर जब कॉलोनियल पीरियड था हमारे कंट्री के अंदर, तो उस वक्त बहुत ज़्यादा आपके forest रिड्यूस होते गए, क्योंकि उन्हें हर जगह कंस्ट्रक्शन करना था, आपके इंडस्ट्रीज़ लगानी थी, माइनिंग्स लगा करना था, रोड का साइड कंस्ट्रक्शन करना था, रेलवे लाइन्स बिछानी थी। इन सारी चीज़ों के लिए इन्हें forest को काटना था और साथ ही साथ खेती के लिए भी इनको जगह चाहिए थी, क्योंकि जिस हिसाब से पॉपुलेशन थी उस हिसाब से खेती करने की भी जगह चाहिए थी। तो इसीलिए इन्होंने क्या करा, जंगल को काटना स्टार्ट कर दिया। एंड एक रिपोर्ट के हिसाब से, according to the report of forest survey of India, between the 1951 and 1980 के बीच में आपके 26,200 स्क्वायर किलोमीटर का जो forest एरिया था वो पूरा का पूरा एग्रीकल्चर बेस्ड लैंड में कन्वर्ट हो गया। अब आप सोच सकते हो कि अगर इस सर्वे के हिसाब से, अभी तो ये केवल सर्वे इन्होंने बताया था, ठीक है, क्या पता और भी जब तक वो सर्वे बना रहे थे, कर रहे थे, तब तक क्या था नहीं, और कितना एरिया forest का वो आपके किस में कन्वर्ट हो गया था, आपके एग्रीकल्चर बेस्ड लैंड में कन्वर्ट हो गया था। ना what are the factors, अब फैक्टर्स क्या क्या हैं, ठीक है। सबसे पहला है कि लार्ज स्केल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स, ठीक है। तो डेवलपमेंट जो प्रोजेक्ट्स है लार्ज स्केल वाले, जैसे हमने बोल दिया आपके ये इंडस्ट्रीज़ की बात कर लें, हम लोग माइनिंग्स की बात कर लें, रेलवे प्रोजेक्ट्स की बात कर लें, डैम्स की बात कर लें, ये सारे के सारे इसके अंदर आता है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन, शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी एक रीज़न है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आज तो हम यहाँ खेती कर रहे हैं और अगली बार हम लोग आगे, जैसे कि यहाँ बारिश हो गई तो हम लोग पहाड़ पर जाकर अगर बसेंगे तो वहाँ पर खेत तो चाहिए होंगे, तो हमने पेड़ काट दिए, तो फिर वहाँ पर हमने खेती कर ली। ब-, जैसे ही आपके स्नोफॉल होगा या गर्मी आएंगी तो हम वापस दोबारा नीचे आ जाएंगे। तो ये सारा का सारा सिलसिला शिफ्टिंग कल्टीवेशन के अंदर आता है और इसकी वजह से भी हमारा फ्लोरा एंड फोना इफेक्ट होता है। Minings, as I already told you, minings कहाँ पर होती है। अभी कभी रिसेंटली न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल आया था कि जहाँ एलिफेंट का हैबिटेट था वहाँ पर गवर्नमेंट ने माइनिंग की परमिशन दे दी। अब देखो इस तरीके की एक्टिविटीज़, इस तरीके की एक्टिविटीज़ ही हमारे फ्लोरा एंड फोना को डिस्टर्ब करती है, वो इसको डिस्ट्रॉय करती है, ठीक है। अगर आपको एक्टिविटी करनी है तो आप प्रॉपर तरीके से प्लानिंग करो, ठीक है, उनको डिस्टर्बेंस मत करो। लेकिन हमारे यहाँ सोच नहीं रहे, हमारे यहाँ क्या, क्या सोच रहे हैं कि how to raise the pocket In according to the weight, मतलब हमारे पॉकेट को कैसे भारी कर सकते हैं। ओवर ग्रेजिंग भी एक रीज़न है, ओवर पॉपुलेशन भी एक रीज़न। अब आप बोलोगे ओवर पॉपुलेशन, भाई ओवर पॉपुलेशन भी एक रीज़न होता है। क्यों रीज़न होता है? क्योंकि आपकी खाने की ज़रूरतें, आपके रहने की ज़रूरतें, आपके लिए पढ़ने की ज़रूरतें, आपके लिए कॉलोनी बनाने की ज़रूरतें, ये सारी की ज़रूरतें भी तो पूरी करनी होती हैं। तो इन सारी चीज़ों को अगर पूरा करना है तो हमें जगह चाहिए। अब जगह कहाँ से लेंगे? हम या फार्मर से ज़मीन लेंगे या forest को कट डाउन करेंगे। तो दोनों फॉर्म में हमारा जो फ्लोरा एंड फोना है वो डिस्टर्ब होता ही है। एंड उसके साथ साथ में फिर आपको एम्प्लॉयमेंट देने के लिए फैक्ट्रीज लगानी पड़ती हैं। तो काफ़ी रीजंस आ जाते हैं इसके अंदर। एंड इसकी वजह से हमारी जो बायोडाइवर्सिटी है वो भी इफेक्ट होती है। अब बायोडाइवर्सिटी क्या होती है? Biodiversity is the biological variety and the variability of life on earth. We can say that the biodiversity is a measure of variation at a genetic species and the ecosystem level. Now the causes of decline of biodiversity. पहला है habitat destruction. As I already told you कि एक रिपोर्ट के हिसाब से रिसेंटली गवर्नमेंट ने जो एनिमल, ये रिसेंटली मैंने एक रिपोर्ट के बारे में बताया कि एलिफेंट का जो हैबिटेट एरिया था वहाँ पर माइनिंग की परमिशन दे दी गई है। हंटिंग एक बहुत बड़ा रीज़न है, पोर्चिंग भी उसका एक रीज़न है। ओवर एक्सप्लॉयटेशन, हम अत्यधिक उस चीज़ का कंजम्पशन कर लेते हैं तो लेकिन हम उसको वापस रिस्टोर नहीं कर पाते हैं। फैक्ट्रीज लगा दी आपने, केमिकल फैक्ट्रीज लगा दी, केमिकल हवा में जा रहा है, कोई वहाँ पर रेगुलेशन या आपको कोई मॉनिटर नहीं कर रहा है। तो ये सारे रीजन है जो हमारे बायोडाइवर्सिटी को भी डिस्ट्रॉय करता जा रहा है। हम बायोडाइवर्सिटी को तो डिस्ट्रॉय करते ही जा रहे हैं, तो उसकी वजह से हम ये सोचते हैं अरे हम किसी का नुकसान नहीं कर रहे। अरे भाई आप आपका ही नुकसान कर रहे हो। आपने forest एरियाज रिड्यूस कर दिए तो forest के जानवर वो कहाँ आएंगे? आपकी सोसाइटी में आकर रहने लग जाएंगे। कल को पता चलेगा कि आपके नेबरिंग में आप, कल को पता चलेगा कि आपके जो नेबरिंग हाउस है वहाँ पर कोई एनिमल ही रह रहा हो। ठीक है, आपके पड़ोसी कौन है? हमारा पड़ोसी टाइगर है भाई, इसलिए हमें डर लगता है बाहर निकलने से। तो इस टाइप के सिचुएशन ना आए, इसीलिए हमें क्या करना है कि हमें हमारे forest को बचाना है। forest बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर बायोडाइवर्सिटी रिड्यूस हो रही है तो हमें ये नहीं भूलना है कि उसकी वजह से हमारा जो कल्चर है वो भी इफेक्ट होता है। जी हाँ दोस्तों, हम एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट हैं, डायरेक्टली बोलो या इनडायरेक्टली बोलो, हम डिपेंडेंट हैं एक दूसरे पर। देखो सबसे ज़्यादा जो प्रभाव पड़ता है वो है पुअर इंसान पर पड़ता है, क्योंकि अगर मान लो बारिश ज़्यादा आती है तब भी दिक्कत है, बारिश नहीं आती है तब भी दिक्कत है। पुअर इंसान पर, जो पुअर फैमिलीज़ हैं, जो बिलो पॉवर्टी लाइन वाली फैमिलीज़ हैं, फार्मर्स हैं, उन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। और ख़ास तौर पर लेडीज़ को, क्योंकि लेडीज़ को तो काफ़ी चीज़ों को ध्यान रखना पड़ता है, घर का ध्यान रखना पड़ता है, घर पर फ्यूल का ध्यान रखना पड़ता है, पानी भर के लाना पड़ता है, बच्चों को देख रेख करनी पड़ती है और साथ ही साथ खेत का भी ध्यान रखना पड़ता है।
जब ये सब कुछ डिग्रेडेशन या डिक्लाइन चल रहा था तो किसी के दिमाग में एक आइडिया क्लिक किया, क्या हम इसे बचा सकते हैं, क्या इसे हम कंजर्व कर सकते हैं। Now the next topic is the conservation of forest and wildlife in India. India के रिस्पेक्ट में ही बात करेंगे। फॉर द कंजर्वेशन की डिमांड इतनी बढ़ गई थी इंडिया में कि उनको एक एक्ट लाना पड़ा, the Indian wildlife protection act 1972, कि इन्होंने क्या करा कि किस चीज़ को प्रोटेक्ट किया है, इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, ट्रेडिंग को इन्होंने रिस्ट्रिक्ट कर दिया है, ठीक है, इन्होंने इलीगल तरीके से जितनी भी वहाँ पर काम होते थे उन सबको रेस्ट्रिक्ट कर दिया है। ये सारी की सारी चीज़ें इस एक्ट के अंदर शामिल थी। साथ ही साथ में सेंट्रल गवर्नमेंट और काफ़ी स्टेट गवर्नमेंट ने भी अपना सहयोग दिया। उन्होंने क्या करा कि नेशनल पार्क्स का एस्टैब्लिशमेंट किया, wildlife सेंचुरीज की बात करी, ये सारे के सारी चीज़ें इन्होंने डेवलप करना स्टार्ट करा ताकि हमारी जो फ्लोरा एंड फोना है, जो वाइल्ड एनिमल्स हैं, जो हमारे स्पीशीज प्रीशियस ट्रीज हैं, हमारे इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, उन सबको प्रोटेक्शन मिल सके। और कहीं ऐसा ना हो कि आने वाले टाइम में केवल हमें हमारे बच्चों को केवल ग्राफिक्स के थ्रू ही समझाना पड़ेगा, बेटा this was the that particular thing and this was that particular thing, ठीक है। कुछ स्पीसीज को बचाने के लिए, कुछ पर्टिकुलर स्पीसीज को बचाने के लिए उनके नाम से ही कुछ प्रोजेक्ट्स इन्होंने स्टार्ट कर दिए, जैसे चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य क्षेत्र, पूरी चंबल नदी को इन्होंने डिक्लेयर कर दिया, पूरी चंबल रिवर को डिक्लेयर कर दिया कि that this is the sanctuary, this is the gharial sanctuary, crocodile sanctuary, okay. तो सेम वैसे ही आपके टाइगर प्रोजेक्ट लॉन्च किया 1973 के अंदर, और wildlife एक्ट 1980 और 86 के अंदर इन्होंने काफ़ी बटरफ्लाइज को, मॉथ को, बीटल्स को और एक ड्रैगन फ्लाई को ऐड किया। उन्होंने इनको बचाने के लिए एक लिस्ट बनाया और इस लिस्ट के हिसाब से इस एक्ट के अंदर इनको इंट्रोड्यूस किया गया। और 1991 के अंदर पहली बार इन्होंने किसी ट्री का नाम इस लिस्ट के अंदर डाला, प्रोटेक्शन लिस्ट के अंदर डाला, ठीक है। ओके, अब ये सारी चीज़ें तो बन गई, अब हमारे प्रोटेक्शन भी कर ली। अब हमने किस हिसाब से forest को क्लासीफाई किया, किस हिसाब से हमने wildlife को क्लासीफाई किया, तो वो जान लेते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा types and distribution of forest and wildlife resources. अगर हम इंडिया के रिस्पेक्ट में बात करें तो हमारे यहाँ जितने forest हैं या wildlife resources हैं वो या फिर गवर्नमेंट के थ्रू मैनेज होते हैं या गवर्नमेंट के किसी डिपार्टमेंट के थ्रू मैनेज होते हैं। That means the forest department हो गया या गवर्नमेंट की कोई ब्रांच है या कोई एनजीओ है उसके थ्रू वो मैनेज किए जाते हैं, ठीक है। तो अगर हम इनके क्लासीफाई देखें तो इनके क्लासीफाई फॉलोइंग मैनर में किया गया है, ठीक है। हमने forest को थ्री पार्ट्स में क्लासीफाई किया है। पहला है रिजर्व forest, नेक्स्ट है आपके protected forest and third one is the unclassed forest, ठीक है। रिजर्व forest की अगर हम बात करें तो जितना भी हमारा टोटल एरिया है उसका जो 50% पार्ट है वो किसमें आता है, आपके रिजर्व forest के अंदर आता है, ठीक है। वहीं अगर हम प्रोटेक्टेड forest की बात करें तो प्रोटेक्टेड forest के अंदर 1/3 पार्ट है वो इस चीज़ के अंदर आता है, बाकी रिमेनिंग आपके आता है अनक्लास्ड forest के अंदर आता है, जिसे कोई कम्युनिटी गवर-, कोई कम्युनिटी अपने हिसाब से डेवलप कर लेती है या गवर्नमेंट अपने हिसाब से डेवलप कर लेती है, कोई एनजीओ अपने हिसाब से डेवलप कर लेता है, ठीक है। रिजर्व forest एंड जो प्रोटेक्टेड forest है उससे हम बोल सकते हैं परमानेंट forest, जिसके अंदर किसी भी टाइप की कोई भी एक्टिविटीज़ करने की परमिशन नहीं है। उनको कंप्लीटली किस लिए रखा हुआ है, उनको कंजर्व करके रखा हुआ है, उनको प्रोटेक्ट करके रखा हुआ है वहां पर, इसीलिए इनको कहा गया है परमानेंट forest. अब रिजर्व forest कहाँ किस किस स्टेट में पाए जाते हैं मैक्सिमम अमाउंट में, ठीक है, हम परसेंटेज के हिसाब से ही यहाँ बता रहे हैं, ऐसा बात नहीं है कि वहाँ पर वाला forest है तो वहाँ पर वाला forest नहीं हो सकता, दोनों forest हो सकते हैं, बट हम परसेंटेज के हिसाब से बता रहे हैं कि किस स्टेट में किस forest की, किस टाइप के forest की, किस कैटेगरी की परसेंटेज हाई है, ठीक है। अगर हम रिजर्व forest की बात करें तो ये आपके सबसे ज़्यादा मिलते हैं जम्मू कश्मीर, लद्दाख, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, केरला, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल एंड महाराष्ट्र में पाए जाते हैं, ठीक है। अब वैसे ही अगर हम प्रोटेक्टेड forest की बात करें तो ये बिहार, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा एंड राजस्थान के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। And the third one that is the unclassed forest है, ये आपके जितने भी नॉर्दर्न या ईस्ट वाले स्टेट्स हैं जो सेवन सिस्टर्स बोलते हैं हमें, ये वहाँ पर पाए जाते हैं एंड कुछ पार्ट्स हैं गुजरात के, ये वहाँ पर भी आपके पाए जाते हैं, ठीक है। अब जब लोग इनको कंजर्व कर रहे हैं तो अब लोगों की क्या ड्यूटी है, तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारे community and the conservation. Forest जानवरों के ही नहीं, कुछ लोकल कम्युनिटीज़ हैं जो ट्राइब कम्युनिटीज़ होती हैं, उनके भी वो घर होते हैं। अगर हम लोग नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो वहाँ पर काफ़ी ट्राइब्स हैं, उन सब लोग, वो लोग कहाँ रहते हैं, वो forest के साथ ही रहना पसंद करते हैं, forest में ही रहना पसंद करते हैं। उनकी पूरी ज़िंदगी सुबह से लगा के शाम तक, शाम से लगा कर सवेरे तक, पूरी पूरी जो दिनचर्या चलती है वो सारी की सारी कहाँ पर होती है, आपके केवल forest के अंदर ही, forest के साथ ही जुड़ी हुई रहती है। इसलिए वो लोग काफ़ी संघर्ष कर रहे हैं, वो गवर्नमेंट से भी सपोर्ट मांग रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के साथ भी वो काफ़ी संघर्ष कर रहे हैं कि अपने जो नेचुरल हैबिटेट है, उनका जो नेचुरल हैबिटेट है, रहने का तरीका, उसको वो बचा सकें, ठीक है। वैसे ही एक आपके इंसिडेंट हुआ था सरिस्का टाइगर रिजर्व के अंदर, जो राजस्थान के अंदर, वहां पर लोकल पीपल्स ने क्या करा, जो माइनिंग एक्टिविटीज थे उसके अगेंस्ट गए और उन्होंने खुद के अपने wildlife प्रोटेक्शन एक्ट बना दिए। वैसे हम अलवर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो वहां पर कुछ पांच जो गांव थे उन्होंने अपना 1200 हेक्टेयर जमीन भैरव डाका सेंचुरी उन्होंने उस चीज को डिक्लेयर कर दी और उन्होंने क्या करा, अपने खुद के रूल्स लगाए वहां पर, अपने खुद के नियम्स वहां पर लगा दिए ताकि वो उस एरिया को बचा सके, उस पर्टिकुलर जो 1200 हेक्टेयर की जो जमीन थी उसको वो बचा के रख सके, ठीक है। जहां पर वो ना तो आप हंटिंग कर सकते हो, ना ही पॉचरिंग कर सकते हो, किसी भी तरीके से आप हमारे wildlife को नुकसान नहीं पहुंचा सकते हो। कुछ ऐसे तरीके के उन्होंने नियम और कानून कायदे वहां पर लगाए। अब सब लोगों ने चिपको आंदोलन तो सुना ही होगा। राजस्थान और हिमाचल के जो लोग हैं उनको चिपको आंदोलन के बारे में तो काफ़ी ज़्यादा नॉलेज होगी, क्योंकि राजस्थान में तो खेजड़ली गांव के अंदर चिपको आंदोलन हुआ था, ठीक है। एंड सेम आपके चिपको आंदोलन कहाँ पर हुआ था, आपकी टेहरी नदी पर जो बांध बन रहा था उसके अगेंस्ट उन्होंने आंदोलन करा। That is modern time period time के ही बात कर रहे हैं हम। और रिसेंटली जो इसके प्रवक्ता थे, जो इसके बोलते हैं हम लीडर थे, मेन लीडर थे, उनका हाल ही में कोरोना की वजह से निधन हो गया। इन इंडिया, भारत के अंदर भी उड़ीसा के अंदर आपके जॉइंट forest मैनेजमेंट प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था इन 1988 के अंदर। And it is a one of the best example in which it involves the local community people for the management and restoration of the degraded forest. Forest का जो डिग्रेडेशन हुआ था उसको रिस्टोर करने के लिए उन्होंने लोकल पीपल, जो ट्राइब्स लोग थे उनका सहयोग लिया। जहाँ जगह थी वहाँ पर उन्होंने पेड़ पौधे लगाए, ठीक है। उस एरिया को उन्होंने दोबारा से रेस्ट्रिक्ट करा ताकि वहाँ पर किसी भी तरह की कोई दूसरी इलीगल एक्टिविटीज़ ना हो, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से कुछ लोगों के प्रयास थे जिनकी वजह से आज हम हमारे forest हैं, हमारे wildlife हैं, उनको हम देख सकते हैं, उनको हम इंजॉय कर सकते हैं, उनको हम विजिट कर सकते हैं। साथ में आज के चैप्टर हम यहीं समाप्त करते हैं। आप लोग घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को शेयर करना ना भूलें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।